का जब ये टेंथ से एलेवेंथ में आता है, जो भी बायो चूज करता है और बेसिकली जो भी NEET के प्रिपरेशन के लिए, मीन्स NEET का प्रिपरेशन का मतलब क्या है, NEET पास करना। क्यों क्यों हम लोग NEET का तैयारी करते हैं? क्योंकि हमें क्या चाहिए, एक सीट, एक सीट चाहिए एमबीबीएस का, ठीक है। और वो भी कहाँ पे चाहिए होता है हम लोगों को, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में। प्राइवेट का तो सोच नहीं सकते, क्योंकि प्राइवेट का, किसी भी प्राइवेट कॉलेज का फ़ी अब जो रह गया है वो किसी भी प्राइवेट कॉलेज का फ़ी आपका कह दीजिए एमबीबीएस का फुल कोर्स का एक करोड़ से कम नहीं है, ठीक। कम से कम मिनिमम फ़ी जो है वो एट लाख है, मैक्सिमम आपका बीस लाख, बाईस लाख, पच्चीस लाख ऐसे है पर ईयर। तो इसलिए हम लोग तो प्राइवेट के इधर अभी सोचना ही नहीं है। तो NEET का मतलब क्या है कि एक सीट हमें चाहिए एमबीबीएस के लिए। अगर एमबीबीएस कुछ लोग का चॉइस तो नहीं होता बीडीएस, जनरली मजबूरी में बीडीएस सेलेक्ट करते हैं या आपका आयुर्वेद लोग सेलेक्ट करता है, लेकिन मेन एम जो होता है, जैसे ही आप एलेवेंथ से, टेंथ से एलेवेंथ में आते हैं, बायो चूज करते हैं और चाहते हैं कि डॉक्टर बनना है, तो इसके लिए आपका एम क्या होता होना चाहिए, एक सीट, एक सीट चाहिए आपको एमबीबीएस का गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में, ठीक है। तो लोग और आपके जैसे सब बच्चे स्टार्टिंग में से यही क्वेश्चन रहता है, सर कैसे NEET क्लियर किया जाए, NEET को कैसे पास किया जाए, ठीक। तो हम किसी को ये नहीं बताते कि आप ये कीजिए, मतलब ये ये कीजिए और एमबीबीएस कर जाइएगा या NEET पास कर जाइएगा, आपको एमबीबीएस में सीट मिल जाएगा। हम हमेशा बोलते हैं बच्चे को कि जिनका नहीं हुआ है, जो NEET नहीं कर पाए, ठीक, पहले उनका मिस्टेक पूछिए, उनसे जानने का कोशिश कीजिए कि NEET क्यों नहीं क्लियर हुआ, ठीक है, क्या गलती किया अपने दो साल के स्टडी में, दो साल के प्रिपरेशन में, जिसके वजह से वो NEET का एग्ज़ाम पास नहीं कर पाया। पहले उसके मिस्टेक को पूछिए कि वो मिस्टेक क्या किया, ठीक है, दो साल के प्रिपरेशन में या उसके बाद भी क्या मिस्टेक करते आया, तो उस मिस्टेक को समझिए। पहले अगर हम लोग मिस्टेक का बात करें कि जनरली हर बच्चा जब NEET का प्रिपरेशन स्टार्ट करता है तो ये सारा गलती होता है और करते भी हैं। कुछ बच्चे होते हैं जो कि धीरे धीरे, ठीक, टीचर को सुन के, अच्छे बच्चे के संगत में आके अपने आदत को सुधारता है, अपने एटीट्यूड को सुधारता है। तो सबसे पहला हम लोग बोलते हैं कि जो मिस्टेक NEET में जो किया जाता है, NEET के प्रिपरेशन में जिन बच्चे का नहीं हो पाता है उनका क्या गलती है, ठीक, क्या गलती किए अपने दो साल के प्रिपरेशन में। तो फर्स्ट गलती जो होता है, सबसे पहला जो हम बात करते हैं एटीट्यूड का, ठीक है, एटीट्यूड का बात करते हैं। एटीट्यूड क्या है बोलिएगा सर, ये तो सब बोलते हैं कि कोई भी प्रिपरेशन कीजिए पॉजिटिव एटीट्यूड रखिए, ठीक है। अब ये पॉजिटिव एटीट्यूड है क्या, पॉजिटिव एटीट्यूड क्या है? अभी देखिए, तीन तरह का बच्चा मिलेगा, तीन तरह का स्टूडेंट जो NEET के लिए, NEET के प्रिपरेशन में आया है, बायो सेलेक्ट किया है। अब ये तीन तरह का बच्चा कौन होता है? एक होता है जो सोचता है या दूसरे को कहता है कि NEET हम कर लेंगे, कर लेंगे। तो ये एटीट्यूड मेरे हिसाब से या कोई भी जो NEET करना चाहता है उसके लिए ये एटीट्यूड सही नहीं है। मीन्स NEET कर लेंगे, ठीक है, कर लेंगे का मतलब क्या है, ही इज नॉट कहिए डेडिकेटेड टुवर्ड्स हिज गोल. मतलब वो एक तरह से हो सकता है कि उसे घर से प्रेशर दे के बोला गया कि आपको डॉक्टर बनना है, इसलिए बायो सेलेक्ट कर लिया और NEET का प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिया। एक ये हो गया। दूसरा है NEET हो जाएगा, ठीक, हो जाएगा, हो जाएगा का मतलब क्या है कि वो ओवर कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस है, उसमें ओवर कॉन्फिडेंस है। ओवर कॉन्फिडेंस होगा अगर मान लीजिए टैलेंटेड है और ओवर कॉन्फिडेंस से भरा हुआ है कि हम तो NEET कर ही लेंगे, ठीक, अगर ऐसा कंसेप्ट आ गया दिमाग में, ऐसा एटीट्यूड हो गया, तो वो मेहनत नहीं करेगा, उससे मेहनत होगा ही नहीं, वो हमेशा टालेगा, अपने काम को टालेगा, आज का पढ़ाई कल पे, कल का पढ़ाई परसों पे, इस तरह से टालते जाता है, ठीक। उसे लगता है कि जैसे टेंथ क्लास में, टेंथ क्लास में बोर्ड के टाइम दो घंटे, चार घंटे या छः घंटे पढ़ के अच्छा मार्क्स ले आए, 95%, 98% ले आए, वो उसी फिराक में रहेगा और फाइनली क्या होगा, NEET क्लियर नहीं होगा। तो पॉजिटिव एटीट्यूड क्या होगा, NEET करना है। सबसे फर्स्ट जो आपको सोचना है वो क्या है कि NEET पास करना है, करना है। ये कंसेप्ट जहां आया कि करना है, ठीक है, NEET करना है तो आप क्या करेंगे कि आप पूरे, जो हम स्टार्टिंग से बोलते आ रहे हैं कि आप पूरे उत्साह के साथ, मीन्स ये आपके अंदर से आएगा कि नहीं हमें NEET पास करना है तो इसको NEET पास करने के लिए हमें मेहनत करना पड़ेगा, मेहनत के साथ साथ हमें पंचुअल होना पड़ेगा, ठीक है। तो आप क्या करते हैं कि इसके पीछे, अपने गोल के पीछे लग जाते हैं जी जान से, पूरे उत्साह के साथ, पूरे डेडिकेशन के साथ, पूरे जुनून के साथ। आपको जुनूनी बनना पड़ेगा अगर NEET क्लियर करना है, ठीक, पूरे जुनून के साथ, पूरे उत्साह, अपने उत्साह को दो साल तक बनाए रखना पड़ेगा। तो फर्स्ट मिस्टेक जो होता है बच्चे का, that is the attitude. Attitude कैसा होना चाहिए? पॉजिटिव एटीट्यूड। ये सबको पता है कि कोई भी कंपटीशन लाइक NEET जो है, NEET क्या है, अगर NEET को समझें तो NEET इतना भी आसान नहीं है जैसे आप लोग क्या करते हैं, मैगी बनाना है, पानी में डाले, दो मिनट में बन गया। मीन्स कहने का मतलब है बोर्ड एग्जाम में लास्ट में पढ़े, ठीक है, दो घंटे चार घंटे पढ़े, अच्छा मार्क्स आ गया, इतना भी आसान नहीं है और इतना भी कठिन नहीं है जैसे अभी आप लोग रोज़ सुनते हैं न्यूज़ में कि कोरोना का वैक्सीन अब आएगा, आने वाला है, फर्स्ट फेज में है, सेकंड फेज में है, थर्ड फेज में है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि कोरोना का या कोई भी वैक्सीन बनाना एक बहुत ही टीडियस काम होता है, बहुत ही मेहनत लगता है, बहुत ही रिसोर्सेस लगता है, तो इतना डिफ़िकल्ट भी नहीं है और इतना आसान भी नहीं है। क्या है, चंद्रमा पे जाने इतना कठिन नहीं है ये, और ना ही इतना आसान है कि जैसे आप बोर्ड में 90% मार्क्स ले आए, ठीक है। बोर्ड में क्या होता है, आपको परसेंटेज मार्क्स मिलता है, और कोई भी कंपटीशन मेरे हिसाब से कंपटीशन आपके सिलेक्शन के लिए नहीं होता है। कंपटीशन किस लिए होता है? कंपटीशन किसके लिए होता है? एलिमिनेशन के लिए। हम लोग पढ़ाते हैं, जब बायो में आप पढ़िएगा, टेंथ क्लास में भी पढ़े होंगे, क्या होता है कि आप NEET को समझिए क्या है, नेचर के जैसा, ठीक है। और नेचर हमेशा NEET का जो एग्जाम होता है, CBSE जो लेता है, उसको समझिए नेचर के जैसा। और नेचर में क्या है कि ये जो CBSE है, इस CBSE में NEET का एग्जाम देने वाला स्टूडेंट 14 से 15 लाख स्टूडेंट है। जैसे नेचर में बहुत सारा पॉपुलेशन है। अब नेचर क्या करता है कि कोई भी नेचर में जो पॉपुलेशन है, नेचर में जो पॉपुलेशन होगा, ठीक, पॉपुलेशन में क्या होता है, सिलेक्शन होता है, ठीक। सिलेक्शन किसका होगा? सुपीरियर का, सुपीरियर का सिलेक्शन होगा, ठीक।
सिलेक्शन होगा और बाकी का क्या होता है, एलिमिनेशन होता है। ठीक है, अब जिसका सिलेक्शन होता है इसको नेचर पावर देता है रिप्रोडक्शन का, ताकि ये अपने स्पेसीज को कंटिन्यू कर सके। क्या कर सके, स्पेसीज को कंटिन्यू कर सके। अब इसको समझिए कि ये आपका एनटीए है जो मेडिकल का एग्जाम लेने जा रहा है। ठीक है, पॉपुलेशन क्या चीज़ का है, स्टूडेंट का है, और ये कितना है, 14 लाख स्टूडेंट है या 15 लाख 16 लाख स्टूडेंट है। अब इस 16 लाख स्टूडेंट में से जैसे नेचर के पास क्या है, ये जो नेचर सेलेक्ट करता है, नेचर के पास क्या है, लिमिटेड क्या होता है, रिसोर्सेस। रिसोर्सेस कहने का मतलब नेचर के पास लिमिटेड रिसोर्सेस किसके लिए है, फूड के लिए, हैबिटेट के लिए। ठीक है, फूड और हैबिटेट के लिए क्या है, एक लिमिटेड रिसोर्सेस होता है नेचर में। ठीक इसी तरह जो ये 14 लाख स्टूडेंट है, ठीक, लेकिन जब ये आपका जो एस्टिमेटेड सीट है, मान लीजिए गवर्नमेंट सीट एक अप्रॉक्स हम लोग डाटा ले रहे हैं कि 35,000 है, तो ये 35,000 को ही सेलेक्ट करेगा CBSE, बाकी को क्या करेगा, एलिमिनेट करेगा। तो सेलेक्ट किसको करने, करेगा, जो सुपीरियर होगा। सिलेक्शन किसको, किसका होगा, जो सुपीरियर होगा। जो सुपीरियर होगा उसको CBSE सेलेक्ट करेगा। CBSE किसको सेलेक्ट करेगा, सुपीरियर स्टूडेंट को, और इसको मिलेगा एमबीबीएस सीट। ऐसे समझिए आप अपने बायो से रिलेट करके। ठीक है, कंट्री है, कंट्री में बहुत सारा स्टूडेंट है जो मेडिकल करना चाह रहा है, एमबीबीएस का सीट लेना चाह रहा है, लेकिन सब लगा हुआ है। लेकिन ये जो एनटीए है वो किसको सेलेक्ट करेगा, जो अच्छा बच्चा होगा, मीन्स जो काबिल है उसका सिलेक्शन होगा, उसे एमबीबीएस। तो काबिल कैसे बनना है, कैसे अपने आप को सरवाइव करना है इतने लोगों के बीच में, तो सबसे पहला है आपका जो हम लोग बात कर रहे हैं ये क्या है, एटीट्यूड। एटीट्यूड आपका होना चाहिए एकदम पॉजिटिव एटीट्यूड। सिंपल है पॉजिटिव एटीट्यूड, लेकिन क्या होना चाहिए पॉजिटिव एटीट्यूड कि आपको पूरे उत्साह, उमंग, हौसला से लगना चाहिए। ये नहीं कि घर से धक्का दे के बोला जा रहा है कि जाओ क्लास करने के लिए, क्लास करने बैठो, लॉगिन करो, क्लास करने बैठो। ये क्या हो गया, घर से आपको ज़बरदस्ती किया जा रहा है। जब तक ये आपके अंदर नहीं आएगा कि हमें क्लास अटेंड करना है, हमें self study करना है, और ये कब होगा, जब आपका इंटरेस्ट जगेगा। और इंटरेस्ट जगाने के लिए आपको अपने उत्साह को, अपने जुनून को बनाए रखना पड़ेगा 2 साल तक। जैसे अगर आपको क्रिकेट खेलने बाहर जाना है तो ऐसा होता है कभी कि आपको पेरेंट्स बोलते हैं कि जाओ क्रिकेट खेलने जाओ, या ऐसा कभी होता है कि आपको पबजी गेम खेलना है या यूट्यूब पे वीडियो वॉच कर देखना है, कोई म्यूजिक का वीडियो देखना है, तो ऐसा कभी बोला गया है कि जाओ यूट्यूब चलाओ? ऐसा नहीं बोला गया है। लेकिन आप करने जाते हैं, आप क्रिकेट खेलने जाते हैं, आप यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं, आप बाहर घूमने जाते हैं दोस्तों के साथ, क्यों? अच्छा लगता है, इंटरेस्ट है। अगर वैसा ही इंटरेस्ट आपको आ जाए पढ़ाई में, और यही इंटरेस्ट चाहिए भी आपको दो साल तक, किससे? बायो से, फिजिक्स से, केमिस्ट्री से। अगर ये इंटरेस्ट लग गया, ठीक, इंटरेस्ट जग गया, तो आपको कभी भी ना हमें ना पेरेंट्स को कहना पड़ेगा कि आप बैठ के एक्सरसाइज कीजिए, आप बैठ के क्वेश्चन कीजिए, आप बैठ के पढ़ाई कीजिए। ये जैसे ही इंटरेस्ट आएगा तो आप ऑटोमेटिक करना चालू कर देंगे। और ये इंटरेस्ट जगाना होगा, जब तक नहीं जगाइएगा तब तक ये एक एमबीबीएस सीट गवर्नमेंट कॉलेज में, समझ जाइए, हमेशा बात करते हैं क्या है, लेस देन वन परसेंट चांसेस है आपके सिलेक्शन का। तो इतने पॉपुलेशन में सरवाइव करना है, अपने आप को एक एमबीबीएस का सीट लेना है। दूसरा गलती, पहला मिस्टेक तो ये हो गया कि एटीट्यूड, दूसरे पे आ जाइए, नॉट डूइंग NCERT. बच्चे में ये गलत फहमी पता नहीं कहाँ से आ जाता है कि NEET का तैयारी करना और बोर्ड के लिए अलग से पढ़ना पड़ेगा। स्पेशली अगर बायो का बात करें, बायो में हंड्रेड परसेंट आपको पढ़ना है NCERT. एक बार पढ़िए, दो बार पढ़िए, तीन बार पढ़िए, चार बार पढ़िए, इतना पढ़िए कि हर एक लाइन आपको पता होना चाहिए। ठीक है, जैसे हमें पता है वैसे आपको हर एक लाइन कहाँ पे क्या है और उस लाइन का, उस वर्ड का मीनिंग पता होना चाहिए, क्योंकि आपका एटलीस्ट 85 क्वेश्चन आउट ऑफ 90 बायो में कहाँ से आने वाला है? NCERT से आने वाला है। तो क्या ज़रूरत है ये मोटा मोटा बुक, कभी जाके कोई दिनेश का बुक खरीद लाए, कभी कोई सुरेश महेश, कोई भी बुक देखे अपने फ्रेंड को कितना मोटा बुक पढ़ रहा है, तो शौक भी होता है बहुत लोगों को बुक जमा करने का या दिखावटी भी। तो बुक पे इधर उधर नहीं फोकस करना है, सिर्फ NCERT. दूसरा आपको जो कर, नहीं करते आप लोग, जो टेंथ में आदत लगा हुआ है, नॉट डूइंग एक्सरसाइज, मतलब आप लोग एमसीक्यू करते ही नहीं।
एमसीक्यू करते ही नहीं, स्टार्टिंग से बोल रहे हैं कि आपको एक लाख कम से कम एमसीक्यू करना पड़ेगा। मीन्स क्या है ये एक लाख एमसीक्यू करने का मतलब क्या है कि आपको Practice करना पड़ेगा, ठीक है, Practice करना पड़ेगा एक लाख क्वेश्चन का इस दो साल के अंदर। जब आप NEET के लिए बैठिएगा उस समय तक इतना क्वेश्चन होना चाहिए आपके पास। इतना अगर क्वेश्चन कर लिए तो इसका मतलब है कि आप बहुत अच्छे से Practice किए हैं, और जितना ज़्यादा Practice होगा question NEET में डिफ़िकल्ट नहीं आता है। अब क्या हो गया है NEET में, आपको ये समझना पड़ेगा कि NEET में क्या है, सिलेक्शन का जो परसेंटेज है, जिस मार्क्स पे आपका सिलेक्शन होगा अराउंड 600 मार्क्स, 600 मार्क्स आउट ऑफ 720, ठीक है, ये आपको एम लेके चलना है। तो 600 मार्क्स आउट ऑफ 720, ये अप्रॉक्स 80, 81%, 82% के पास अगर आप मार्क्स ला रहे हैं तब आपका सिलेक्शन होगा। और ये इतना सर, इतने के लिए आपका क्या होना चाहिए, Practice बहुत ही ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है, Practice क्या होना चाहिए, बहुत ज़्यादा होना चाहिए, तब जाके आपका निगेटिव कम होगा। हमेशा यही सोच के Practice कीजिए कि क्वेश्चन को, एक्सरसाइज को, कि उस टॉपिक पे एक्सरसाइज क्वेश्चन तब तक करते रहिए जब तक आपका निगेटिव होना उस एक्सरसाइज में जीरो ना हो जाए। सपोज एक चैप्टर है आपका लिविंग वर्ल्ड, तो लिविंग वर्ल्ड के क्वेश्चन को तब तक Practice करते रहिए जब तक उस एक्सरसाइज में आपका निगेटिव जीरो ना हो जाए, ठीक। इससे क्या होगा, अगर इतना Practice कीजिएगा तो इससे आपका स्पीड आएगा पहला, दूसरा एक्यूरेसी, जो दोनों के लिए हम लोग तरसते हैं, जो NEET नहीं कर पाता, दो रीज़न, नॉलेज है, पढ़ाई किया भी, मेहनत भी किया, ठीक है, लेकिन क्या है कि आपको तीन घंटे टाइम मिलेगा, 180 क्वेश्चन है, इसमें से 30 मिनट टाइम आप माइनस कर दीजिए। क्यों माइनस करना है कि जब आप एग्जाम में बैठिएगा आपको 180 क्वेश्चन के लिए 180 बबल जो है बबलिंग करना रहता है, कलर करना रहता है, तो 15 मिनट तो उसमें रखिए एटलीस्ट। वो जो कलर करते हैं ना ओ एम आर पे किए भी होंगे, 15 मिनट उसमें 10 से 15 मिनट आपको आएगा, कोई बोलेगा इधर साइन करो, कोई आएगा उधर साइन करो, डिस्ट्रैक्शन होगा, तो आपके पास रह गया इतने। आपको करना है 81%, 82% एक्यूरेसी के साथ विद इन टू एंड हाफ आवर।
तो ये कैसे संभव होगा कि आपको क्या चाहिए, एक्यूरेसी भी चाहिए, स्पीड भी चाहिए, नॉलेज तो चाहिए ही, नॉलेज तो सबके पास होता है, लेकिन ये इसमें लैक कर जाते हैं। इसमें जैसे ये जो आपका स्पीड एक्यूरेसी तभी आएगा, इसके लिए एक ही चीज़ है जो आपको करते रहना है, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। दूसरा रिवीजन रिवीजन रिवीजन, यही करना है। यही सब प्रैक्टिस नहीं करता जिनका NEET में नहीं हो पाता, NCERT नहीं करते, NCERT का एक्सरसाइज नहीं करते, प्रैक्टिस नहीं कर पाते उतना, ठीक है। उसके बाद क्या है, रिवीजन नहीं, एक आपका प्लान्ड होना चाहिए, रिवीजन जो है वो प्लान्ड होना चाहिए। अगर आप प्लान्ड नहीं कर पाते हैं रिवीजन, ठीक है, अगर प्लान्ड नहीं कर पाते हैं रिवीजन, तो सबसे बेस्ट तरीका है जो test series है, ठीक, जो test series चल रहा है, आप जहां भी ज्वाइन किए हुए हैं, जहां भी आप पढ़ाई कर रहे हैं, वो जो test series होगा उस इंस्टीट्यूट का, ये test series क्या होता है कि ये बहुत अच्छे से डिजाइन किया हुआ रहता है। ये आपका, अगर आप test series को फॉलो करते गए थ्रू आउट दी प्रिपरेशन, दो साल का जो प्रिपरेशन है, तो ये test series आपसे क्या कराएगा कि आपसे रिवीजन भी कराएगा, आपको पढ़ने के लिए भी मजबूर करेगा कि हर टेस्ट में आपको ये सोच के जाना है कि हमें अपने आप को इम्प्रूव करना है। और अगर ये सोच रखे हुए हैं कि इम्प्रूवमेंट चाहिए, हमें हर टेस्ट में इम्प्रूवमेंट चाहिए, तो आप प्रैक्टिस कीजिएगा, पढ़िएगा घर पे। तो test series में और test series का जितना भी टेस्ट, टेस्ट है, ठीक है, हर एक टेस्ट को दीजिए। अगर संयोग से किसी टेस्ट में प्रिपरेशन नहीं है तो भी टेस्ट दीजिए, एटलीस्ट आपको क्वेश्चन तो मिलेगा, उस क्वेश्चन को लाके घर पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो एकदम test series के साथ अगर चलिएगा तो क्या होगा कि आपका रिवीजन भी टाइम पे होगा, क्योंकि test series में बीच-बीच में रिवीजन टेस्ट होते हैं, उस हिसाब से रिवीजन भी हो जाएगा, प्रैक्टिस भी होगा। और टेस्ट में अगर इम्प्रूवमेंट का चाहत पाल रखें और चाहत रखना पड़ेगा, अगर ऐसा चाहत है कि हमें हर टेस्ट में इम्प्रूव करना है, तो ये आपका स्पीड भी आएगा, एक्यूरेसी भी आएगा, रैंक भी इम्प्रूव करेगा और प्रिपरेशन भी अच्छा होगा। तो ये मिस्टेक नहीं करना है आपको थ्रू आउट दी प्रिपरेशन। और एक जो जनरल सब लोग कहते हैं, एक सबसे बड़ा जो होता है एक्सक्यूजेस। ये समझ जाइए कि ये स्टूडेंट का, ठीक है, सबसे बड़ा हथियार है अपने नाकामी को छुपाने के लिए। ठीक, क्या होता है कि अगर हम पूछ रहे हैं एक्सरसाइज किए, अगर आपको कुछ होमवर्क दिया गया, आज आपको मान लीजिए थर्टी क्वेश्चन, सर ऐसा है कि मेरे घर गेस्ट आ गया, ऐसा है कि आज लाइट नहीं था, ऐसा है आज क्रिकेट खेलने चले गए या बीमार पड़ गए, तो ये सारा एक्सक्यूजेज है।
ठीक, ये सारा क्या है, एक्सक्यूजेज है। खराब लगेगा सुनने में कि ये ऐसा बोल रहे हैं कि बीमार भी अगर एक्चुअल में कोई पड़ा है अगर बोलेगा तो हम ऐसा नहीं सोचेंगे, ऐसा सोचेंगे कि ये एक्सक्यूज दे रहा है, तो ये सही में एक्सक्यूज है। अब आपको देखना है कि आपको कब टाइम निकालना है, कब ये क्वेश्चन करना है, लेकिन करना है, ये मन में रखिए। एक टारगेट रखना पड़ेगा कि हमें पर डे इतना क्वेश्चन करना है। ठीक, जैसे जो सब स्टूडेंट का प्रॉब्लम होता है कि सर टाइम नहीं मिला, ये सबसे बड़ा एक्सक्यूज होता है जो NEET के प्रिपरेशन में लगा रहता है। क्वेश्चन अगर होमवर्क के बारे में पूछा जाता है, टाइम नहीं मिला, टाइम ये एक्सक्यूज हो गया। और एक्सक्यूज अगर आ गया आप में, एक्सक्यूज देने का नेचर अगर आपके अंदर है, बहाना मारना, इसको हिंदी में बोलते हैं बहाना मारना, जिसको बहाना मारने का आदत हो जाता है वो ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाता है। ये बहाना से बचना है। जो काम दिया जा रहा है या जो काम है आपका, उस काम को करना पड़ेगा। ठीक है, काम क्या है कि आपको अगर दिया गया इतना क्वेश्चन करना है या टेस्ट में अपीयर होना है, test series करना है, क्लास अटेंड करना है, तो उसको कीजिए, पूरे लगन के साथ कीजिए, पूरे मेहनत के साथ कीजिए, तब जाके आपका तैयारी अच्छे से होगा। ठीक, तो गलती क्या क्या, ये सारा गलती जो आप हमेशा, लोग बोलता है कि टॉपर का इंटरव्यू देखिए, जो टॉप किया है उसका इंटरव्यू देखिए, वो तो सब देखता है। ठीक, टॉपर आपको बोलेगा हमने ये ये किया, 18 घंटे, 14 घंटे, 16 घंटे पढ़ाई किया, कहीं कोचिंग नहीं किए, आ, आ, रोज पढ़ाई किए। ठीक, लेकिन जो फेल्योर है, जो नहीं कर पाया, उनसे पूछिए। ठीक है, और उस गलती को आपको नहीं दोहराना है। इसके अलावा बाकी सब कुछ करना है। गलती क्या-क्या करता है ये हम बात कर रहे हैं, जो जिनका रैंक 4 आया है हम उस स्टूडेंट को भी जान रहे हैं। ठीक, जिपमर में रैंक 4 आया है, जिनका रैंक एम्स में है उनका भी बात कर रहे हैं, सबका है उनमें और जो फेल्योर हुआ दोनों को अगर हम कंपेयर करते हैं तो यही देखते हैं। अपने पूरे जो मेरा खुद का एक्सपीरियंस है उसमें यही हम लोग ऑब्जर्व किए हैं कि NCERT पे फोकस नहीं करता, दूसरा एक्सरसाइज नहीं करना चाहता, क्वेश्चन नहीं करना चाहता, टेस्ट में अपीयर नहीं होना चाहता, ये सब बुरा आदत है। अगर आप NEET का तैयारी कर रहे हैं और ऐसा अगर आदत है आपके अंदर तो ये बुरा लत है, इस बुरे लत में एकदम से नहीं जाना है। ठीक है, अब करना क्या है, करना क्या है, यही नहीं करना है। करना क्या है, आपको NCERT के से को पढ़ना है, क्वेश्चन बनाते रहना है, revision करना है, test series देते रहना है।
ठीक है। अगर ये आप पूरे दो साल तक पूरे लगन के साथ, मेहनत के साथ करते रहिएगा तो आपको NEET में एक एमबीबीएस सीट लेने से नहीं रोक सकता। अगर पूरे मेहनत से किए हैं तो अपना मैक्सिमम एफर्ट लगा के, हमेशा आपको मैक्सिमम एफर्ट लगाते रहना है। जब आप एफर्ट लगा रहे हैं, हो सकता है कि इनिशियली दो महीने तीन महीने आपका टेस्ट में रिजल्ट अच्छा नहीं आए, तो ये नहीं कि गिव अप कर देना है। ये हमेशा याद रखिए कि अगर एक बार डिसाइड किए हैं, जो आपका डिसीजन है उस डिसीजन को सही ठहराना है। अगर उस ये सोच लिए कि हमें अपने डिसीजन को सही ठहराना है, तो इसके लिए आप क्या कीजिएगा, खुद से खुद से आपके अंदर से ये आएगा कि ये मेरा खुद का डिसीजन है और इसके लिए हम अपना मैक्सिमम एफर्ट लगाएं। और बस एफर्ट लगाते रहिए, अपना मैक्सिमम देते रहिए। हर समय कोशिश कीजिए कि 101% दें, 100% भी नहीं, 101% दें अपना, और ये मैक्सिमम एफर्ट लगाते रहिए। और अब जब एफर्ट लगाइएगा तो ऐसा नहीं है कि सक्सेस नहीं मिलेगा, सक्सेस मिलना है। और ये दिमाग में अभी तो एकदम नहीं, जब तक आप NEET का एग्ज़ाम नहीं दे दें तब तक दिमाग में ये कहीं से लाना ही नहीं है कि मेरा NEET होगा या नहीं होगा, हम कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, ये एकदम इस पे जाना ही नहीं है। आपको बस सही रास्ते पे चलना है, काम करते रहना है, अपना एफर्ट लगाते रहना है, टेस्ट देते रहना है, प्रैक्टिस करते रहना है, revision करते रहना है। अगर अभी से सोच लीजिएगा कि हम मेरा NEET होगा या नहीं होगा, होगा या नहीं होगा, तो ये सोचते सोचते एक निगेटिव थिंकिंग डेवलप करना शुरू कर देगा। आ, आ, और जैसे निगेटिव थिंकिंग आएगा दिमाग में तो आप अपना एफर्ट कम करते जाइएगा, और ये एफर्ट इतना कम होते जाएगा कि दो साल में आपको फिर देखिएगा कुछ नहीं, कहीं का नहीं, ना NEET में अच्छा मार्क्स आया ना बोर्ड में अच्छा मार्क्स आया। तो ये तो सोचना ही नहीं है कि NEET मेरा होगा या नहीं होगा। बस ये समझिए कि अभी हम जो डिसीजन लिए हैं, हम स्टूडेंट हैं, स्टूडेंट का काम है कि सही से, अच्छे तरीके से, पूरे लगन से, मेहनत से, जैसे बोला जा रहा है, जिस तरह से कहा जा रहा है, रास्ता दिखाया जा रहा है, उस रास्ते पे चलते रहे, चलते रहना है निरंतर, लगातार, बिना थके, बिना रुके। और इसमें क्या करना है आपको कि पंचुअल रहना, एक सबसे बड़ा बात। हर पर डे कुछ ना कुछ पर डे का एक टारगेट बनाइए। सबसे अच्छा तरीका है कि अगर आप टारगेट बना लीजिए कि पर डे का एक टारगेट होना चाहिए। इन बच्चों का जो नहीं कर पाते वो टारगेट नहीं लेके चलते।
ठीक है, उनको लगता है कि टेस्ट होगा, टेस्ट के दिन पढ़ लेंगे। तो ये आपको टारगेट बनाना है पर डे का। हम ये नहीं बोल रहे हैं कि आप रूटीन बनाइए, पेपर लीजिए, ए फोर साइज पेपर लीजिए, उस पे ऊपर पे लिखिए जय माता दी, जय बजरंगबली करके 4 बजे जगेंगे, 6 बजे पढ़ाई करने बैठेंगे, 6 से 8 पढ़ेंगे, फिर नाश्ता करेंगे, फिर 10 बजे से पढ़ाई करेंगे, फिर स्कूल जाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे। उठे 4 बजे सुबह, 4 बजे सुबह नींद खुला, मान लीजिए वॉशरूम गए, वॉशरूम इंगेज है, आधा घंटा इंतजार किए, नहीं खाली हुआ, सो गए। आज का रूटीन कैंसिल। फिर दूसरे दिन एक पेज लेके बैठिएगा और उस पेज पे फिर से रूटीन बनाइएगा। तो रूटीन अभी के समय में, या कहिए कि अब जो स्टूडेंट हो रहे हैं, थोड़ा क्या है, अब आजकल स्टूडेंट थोड़ा टेक्नोलॉजी से ज़्यादा लगाव होता है, थोड़ा हर जगह का इंफॉर्मेशन चाहिए होता है, घूमने जाना है, दोस्त से मिलने जाना है, व्हाट्सएप चलाना है, फेसबुक चलाना है, गोलगप्पा खाने जाना है बाहर, चाय पीने जाना है बाहर, तो बहुत तरह का काम होता है स्टूडेंट का। बहुत तरह का, कोई ज्वाइंट फैमिली में रह रहा है तो वहाँ भी बहुत तरह का इशू आता है, कोई हॉस्टल में रह रहा है वहाँ भी इशू आता है। तो ये इशू से बचने का एक ही तरीका है कि आप टारगेट बना लीजिए कि आज सपोज आपको सेल चैप्टर कंप्लीट करना है बायो में, फिजिक्स में मान लीजिए यूनिट डायमेंशन करना है, केमिस्ट्री में मान लीजिए आपको सॉलिड स्टेट करना है, सॉल्यूशन करना है। ये आज का टारगेट आप सुबह उठे लिख दिए। अब क्या है कि अगर आपको पढ़ने का मन था 3 से 5 शाम को, अभी या 5 से 7 पढ़ने का टाइम था, आपके घर गेस्ट आ गया, आप नहीं पढ़ पाए, ठीक है, नहीं पढ़ पाए, गेस्ट के साथ एंजॉय कीजिए। लेकिन अब जो उसके बाद जो टाइम है उस टाइम को यूटिलाइज कीजिए और तब तक इस नहीं सोइए जब तक ये आपका कंप्लीट नहीं हो जाए, ठीक है। आपको जैसे पढ़ना है पढ़िए, बेड पे लेट के पढ़ना है, तकिए पे बैठ के पढ़ना है, पलंग के नीचे जाके पढ़ना है, जैसे पढ़ना है बैठ के, लेकिन इसको कंप्लीट बिना किए नहीं सोइए। पर डे का एक टारगेट लेना पड़ेगा और उस टारगेट को बिना कंप्लीट किए नहीं सोना। ये नहीं कि रूटीन बना लिए तो ये वो कुछ नहीं, वो सब अगर आप रूटीन बना के कर पा रहे हैं, कर पा रहे हैं तो आप बहुत डिसिप्लिन्ड हैं, उसके लिए आपको डिसिप्लिन होना पड़ेगा, ठीक है। अगर रूटीन से नहीं कर पा रहे हैं, क्रिकेट भी खेलने ज-, चले गए या गोलगप्पा खाने भी बाहर चले गए, घूमने चले गए, तो ये करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको बहुत पसीना बहाना पड़ेगा, ठीक है, बहुत सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। शादी, बर्थडे, ठीक है, वैकेशन, ये सबको त-, अ, क्या है, त्यागना पड़ेगा। मतलब मान लीजिए लंबा वैकेशन हो गया तो उसमें पढ़ाई बंद कर दिए कि अब तो क्लास नहीं चल रहा है, टेस्ट नहीं चल रहा है, पढ़ाई बंद कर दिए, ऐसा नहीं है। वो टाइम आपके लिए होता है कि उस टाइम को जो पढ़ाया हुआ है, जो आपको revision का टाइम नहीं मिल रहा था, practice का टाइम नहीं मिल रहा था, उस revision को कीजिए, practice को कीजिए। तो क्या होगा कि आप भीड़ से अलग हो जाएंगे। भीड़ क्या करेगा, भीड़ मैक्सिमम स्टूडेंट क्या करेगा, मान लीजिए दिवाली से छठ तक का 10 दिन का छुट्टी हुआ, तो मैक्सिमम स्टूडेंट जो हैं जिनका सिलेक्शन नहीं होता उनका बात कर रहे हैं, वो क्या करेंगे कि पूरा फेस्टिवल में अपने आप को झोंक दिया, पढ़ाई लिखाई 10 दिन तक बंद है, पूरा कट गए पढ़ाई लिखाई से। अब जिनको सिलेक्शन लेना है वो क्या करेंगे, इस टाइम को अपॉर्चुनिटी के जैसा लेंगे कि मेरा ये टॉपिक रिवाइज नहीं हो पाया है, इस चैप्टर का एक्सरसाइज नहीं कर पाया है, तो उस चैप्टर को करेगा, उसका एक्सरसाइज करेगा, ठीक है। तो क्या हो गया, भीड़ से अलग हो गया, आगे बढ़ा। जैसे आप आगे निकलिएगा भीड़ से तो आप इसके सिलेक्शन के नज़दीक होते जाइएगा। तो यहाँ आपको सेक्रीफाइस भी करना होगा 2 साल तक, ठीक है। फ्रेंड, यारी दोस्ती, मौज मस्ती, इससे बचना पड़ेगा। बात कीजिए, टाइम से कीजिए, टाइमली कीजिए, इन्वॉल्व नहीं कीजिए किसी चीज़ में, कीजिए हर चीज़ को, इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा मत दीजिए। ऐसा नहीं हम बोल रहे हैं कि दिन भर बैठ के पढ़ाई ही कीजिए, ठीक, ऐसा भी नहीं करना है, लेकिन अपने आप को इन्वॉल्व ज़्यादा नहीं करना है। बट आप अपना ये जो टारगेट है, टारगेट अगर कंप्लीट है उसके बाद इन्वॉल्वमेंट दीजिए जितना देना है। अगर टारगेट नहीं हो पाया है तो इन्वॉल्वमेंट से बचिए, ठीक है। तो आज इतना ही रहने देते हैं, फिर आगे बात करेंगे। हमेशा बोलते हैं कि कभी-कभी आगे आए, धीरे-धीरे बात करते जाएंगे। अब।